दोस्तों, क्या आपको पता है कि अलग अलग यूआई के अंदर जो File Manager रन करता है वो कुछ अलग अलग फीचर्स लेके आता है। तो आज मैं आपको इस फ़ोन के अंदर मैं आपको बताऊंगा जैसे वन यूआई और Realme ui, Funtouch OS और एंड्रॉइड गो कि भाई इसके अंदर जो File Manager रन करता है वो कैसा रन करता है और क्या क्या फीचर्स वगैरह इसके अंदर हमें देखने को मिल जाता है, है ना। चलिए देखते हैं। और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल में पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बेल बटन प्रेस करिए। मुझे कमेंट करके आप बताना कौन सा यूआई आप यूज कर रहे हो और क्या ये उसके अंदर जो File Manager है आपको कितना पसंद आता है। वन यूआई ये जो है वन यूआई के अंदर इस टाइप का एक File Manager देखने को मिल जाता है। सिंपल आप देख सकते हो इस टाइप का, यानी क्लियर रिसेंट फाइल भी लिस्ट के अंदर से हटा दोगे तो रिसेंट फाइल से हट गया। सबसे पहले कैटेगरी वाइज आता है image, video, audio file, documents, download, install APK, जो कि स्टोरेज सेक्शन ऑप्शन ले आता है, एसडी कार्ड ऑप्शन आता है, वन ड्राइव आ जाता है, गूगल ड्राइव इसी के अंदर, नेटवर्क स्टोरेज ऑप्शन इसके अंदर आ जाता है। और हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है रिसाइकल बिन, यानी कि आपके इस फाइल के अंदर से कोई अगर डिलीट हो जाता है रिसाइकल बिन के अंदर आके सेट हो जाएगा, फिर बाद में आप वहाँ से चेक कर सकते हो, हो सकता है कोई फाइल आपने हटा दिया वो रिवर्स आ जाता है। तो यहाँ पर एनालिसिस स्टोरेज के अंदर आप यहाँ पे चेकआउट भी कर सकते हो। इसके अंदर काफ़ी बढ़िया फीचर्स दे रखा है वन यूआई के अंदर, इसीलिए मैं पसंद करता हूँ, सबसे मेरा फेवरेट है वन यूआई। यहाँ पर रिसाइकल बिन के अंदर कुछ 88% यानी कि कुछ गैलरी फोटो वगैरह जो कि मैंने पिछले दिनों यहाँ से डिलीट किया, ये सब रखा हुआ है। अगर मैं ऑटोमेटिक इसके अंदर कुछ छेड़ता नहीं, मुझे कुछ करना नहीं है, तो ऑटोमेटिक कुछ दिन के बाद वो हट जाना है। थोड़ा सा और नीचे जाएंगे, यहाँ पर अनयूज्ड एप्लीकेशन वगैरह डिटेल्स दे रखा है, भाई डुप्लीकेट फोटो वगैरह भी दिखा देता है और लार्ज वीडियो फाइल भी वो भी दिखाता है, है ना कमाल के। तो भाई इसके अंदर आपको बहुत सारे चीज़ें बढ़िया बढ़िया देखने को मिल जाता है। इधर नेक्स्ट आता है Realme ui 4.0 जो कि लेटेस्ट डिवाइस जो कि यहाँ पे 10 प्रो प्लस, ठीक है। और यहाँ पर हमें आपको देखने को मिल जाता है File Manager. इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है फाइल्स, बहुत सारे फीचर्स इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे क्लीन, जो कि आपको ऐसे लगेगा क्लीन एंड्रॉइड जैसा, बड़ा अच्छा लगता है, जो कि यहाँ पे डिवाइस डिटेल ऑप्शन दे रखा है, क्लीन अप ऑप्शन सेटअप दे दिया है, क्लीन अप वगैरह सेटअप दिया है, क्लाउड ड्राइव इसके अंदर ऑप्शन दे रखा है, photo, video, audio, documents, APKs, यानी कि जो फाइल गूगल से डायरेक्ट डाउनलोड करके आपने सेव किया होगा, आर्ची फाइल जो है आप रखा हुआ, एप्लीकेशन जितने सारे इसके अंदर इंस्टॉल है या कुछ और फालतू के एप्लीकेशन इसके अंदर देखने को मिल जाता है। एप्लीकेशन मैनेज करने के लिए डायरेक्ट यहीं से एक्सेस दे देता है, ठीक है। थोड़ा नीचे चलेंगे, ड्रीम इलेवन का पता नहीं फैंटेसी वैंटेसी कुछ दे रखा है, हालांकि इसको सब आप हटा दोगे ना भाई एकदम से बढ़िया हो जाएगा। यूआई काफ़ी अच्छा है, लेकिन उसके साथ बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन दे रखा है जो कि आप
<laughs> Yeah, boy.
मतलब ऐसे एप्लीकेशन कुछ है जो कि एप्लीकेशन आपका दिल से करीब नहीं है। डाउनलोड फीचर्स आप इसके अंदर देखने को मिल सकते हैं, कौन सा कौन सा एप्लीकेशन आपने डाउनलोड कर रखा है, एप्लीकेशन, फोटो, वीडियो, ये सब डिटेल्स आप इसके अंदर मैनेज कर सकते हो। Realme शेयर ऑप्शन है, ब्लूटूथ है, प्राइवेट सेव ऑप्शन है, रिसेंट डिलीटेड फाइल ऑप्शन है। प्राइवेट सेव के अंदर आप इसको क्लिक करके पासवर्ड वगैरह सेट करोगे और साथ में कई सारे डिटेल्स आपको मिल जाएगा, यानी कि कुछ प्राइवेट फोटो वगैरह, वीडियो वगैरह आप इसके अंदर सेट कर सकते हो।
Oh my
रिसेंटली डाउनलोड यानी कि सॉरी रिसेंटली डिलीट फाइल भी आप Realme के अंदर आप चेकआउट कर सकते हो, ये भी हो जाएगा, ठीक है ना। फाइल मैनेजर सेटअप ऑप्शन है, थ्री डॉट पे जाना है और सेटिंग्स ऑप्शन में जाओगे तो आपको दो टाइप का चीज़ मिलेगा, कि डिस्प्ले हिडन फाइल वगैरह यहाँ पर मिलेगा, इसको देख सकते हो। चलते हैं Funtouch OS के अंदर। ये जो है आप डायरेक्ट आता नहीं है क्योंकि पहले आता था Funtouch OS के अंदर एक File Manager, अब जो है गूगल में जो फाइल ड्राइव दे रखा है, लेकिन उसको मैंने नहीं लिया, मार्केट से मैंने उठाया। ये आप देख सकते हो टेलीग्राम के अंदर हमारा एक ग्रुप है Ashish Nayak ऑफिशियल नाम से, इसके अंदर जाके आप सवाल मारोगे तो आपको वो फाइल प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो उसके अंदर से रखा होता है, मतलब हमने काफ़ी यूजर्स को हेल्प के लिए ये ग्रुप ओपन किया था, फोर्टीन या फिफ्टीन हंड्रेड समथिंग लोग यहाँ पे जुड़ चुके हैं, तो भाई आप चेकआउट कर सकते हो, बढ़िया है, आप फॉलो कर लेना। File Manager इस टाइप का आपको देखने को मिल जाता है Funtouch OS के अंदर, चाहे वो वीवो फोन हो या आईको फोन हो, तो उसके अंदर देख सकते हो। ये जो लेटेस्ट एंड्रॉइड रन कर रहा है एंड्रॉइड थर्टीन के साथ Funtouch OS थर्टीन, उसके अंदर भी बहुत बढ़िया और प्यारे से रन कर जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेटेस्ट अपडेट मिल चुका है इसके अंदर, आप देख सकते हो। यहाँ पर picture, video, audio, documents, APK, zip, tag, file save, काफ़ी बढ़िया चीज़ें दे रखा है। यहाँ पर व्हाट्सएप के ऊपर दे रखा है, देखिए कॉमन कॉमन कैटेगरी के अंदर आपको यहाँ पर कुछ डिटेल्स मिल जाएगा, जो कि ये फाइल वगैरह सब आप यहाँ पे डायरेक्ट मैनेज कर सकते हो। और फ़ोन के अंदर कितने स्क्रीनशॉट ले रखे हैं ये भी अलग से आपको देखने को मिल जाता है। मुझे काफ़ी ये बढ़िया पसंद आया, क्योंकि हमें अक्सर हर चीज़ ढूंढ लेते हैं लेकिन स्क्रीनशॉट कहाँ पे कितना क्या रखा हो पता नहीं चल पाता। ये सब डिटेल्स यहाँ पे मैनेज हो जाता है। फ़ोन स्टोरेज वगैरह आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हो। रिसाइकल बिन ऑप्शन है, इसके अंदर जो जो फाइल आप डिलीट कर देते हो वो रिसेंटली तीन थर्टी डेज के लिए पड़ा रहेगा, उसके बाद मैनेज हो जाता है। भाई यहाँ पर ऑप्शन है, देखो थ्री डॉट ऑप्शन है, इसके अंदर आप जाओगे एक पीसी कंट्रोल ऑप्शन दे रखा है, पीसी के अंदर डाटा ट्रांसफर कर सकते हो अगर आ, कुछ इजी शेयर नाम से एप्लीकेशन इंस्टॉल करके, ये काफ़ी ठीक है। अब ट्रिपल डॉट में जाना है, यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर जाना है और रिसेंट फाइल के अंदर क्या क्या फाइल मूवमेंट हुआ है, एक्टिवेट हुआ है, सब इसके अंदर देखने को मिल जाता है। रिसाइकल बिन इनेबल हो रखा है, ये सारे इनेबल हो रखा है, कुछ डिजेबल है। Filter small image, display hidden directory, show search history, ये कुछ फाइल जो है आप इसको यहाँ पर एक्सेस दे सकते हो ताकि आप फाइल मैनेजर थ्रू वर्क कर सकते हो। ये भी काफ़ी बढ़िया है वन यूआई के जैसा आपको कई सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाता है Funtouch OS के अंदर। ये जो डिवाइस इसके अंदर आपने गूगल फाइल को लिया है। अब गूगल फाइल आप तो यूज करते होंगे, अगर आप काफ़ी टाइम से कई सारे फ़ोन के अंदर गूगल फाइल आप देखने को मिल जाता है। यहाँ पर सिंपलिसिटी है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग्स के अंदर जाना है और यहाँ पे कुछ फीचर्स है, आप जो भी मैनेजेबल हो सकते हैं आप कर सकते हो। सेव फोल्डर ऑप्शन भी आ जाता है, कोई दिक्कत नहीं। इसके अंदर आपको download image, video, audio, documents वगैरह देखने को मिल जाता है। और एक सेकेंड, ठीक है, इसके अंदर आपको कुछ और फीचर्स दे रखा है, फेवरेट और सेव फोल्डर, कुछ फाइल फोल्डर इसके अंदर लॉक कर सकते हो, इंटरनल स्टोरेज फीचर्स है। और यहाँ पे बढ़िया क्या क्लीन ऑप्शन दे रखा है कि आपको यहाँ पर ड्राइव वगैरह के अंदर जो डुप्लीकेट स्क्रीनशॉट होगा, कुछ पुराने फोटो होगा, वीडियो होगा, वो आप हटा सकते हो। ब्राउज पिक्चर्स में आप देख लीजिए, शेयर बटन पे क्लिक करके आप नियर बाय शेयर कर सकते हो। दोस्तों मुझे आप बता सकते हो इनमें से कौन सा File Manager आपको अच्छा लगा, One U I, Realme U I, Funtouch O S और साथ में एक स्टॉक एंड्रॉइड का एंड्रॉइड वन वाला फीचर्स जो है यहाँ पर गो एडिशन में। इन चारों के अंदर हमें अलग अलग टाइप का File Manager देखने को मिला। तो आप बताओ कौन सा File Manager आप यूज कर रहे हो और सबसे प्यारा कौन सा लगा आपको, ठीक है, कमेंट करके जरूर बताना। और ये चारों टाइप का आ, मेरे पास चार पांच यूआई अवेलेबल है। अगर इनमें से कुछ आपको कंपैरिजन वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं उसके ऊपर आपको कंपैरिजन करके दिखा सकता हूँ। ये था आज का वीडियो, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए bye bye, take care and वन्दे मातरम।